हालो गैज आप लोगा स्वागत है आपके अपने यूटूपशन इन टॉपशन पर तो एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग निकल कर आई है सामने जो यूपीटेट 2020 है हम लोग नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे थे लेकिन नोटिफिकेशन तो नहीं आया है लेकिन एक बुरी सही अपडेट आपको मिलती रहती है तो इसमें कुछ भूई खबर भी है और कुछ अच्छी खबर भी है तो दोनों चीजे मैं दिखाऊंगा यूपी टट से ही रिलेटेड हैं दोनों चीजे देखने के लिए आप ध्यान से इस वीडियो को देखिए चलिए ये रही हम लो से रहाजन को करीड़ दो मा पहले दिए प्रसताओं पर कोई निड़्या नहीं हो जैसे मने बता देख प्रसताओं भेजा गया था तब भे मैंने वीडियो बनाया था उसे पर कोई निड़्यो नहीं लिया गया है प्राधिकारी सचीव अनिलबूचा चतुरवेदी का कहना है कि परिक्षा के लिए कम से कम तीन महीने का समय आवस्यक है ठीक है ये इन्होंने कहा है कि अभी तक जो है कोई निर्ड़य नहीं लिया गया है और जो परिक्षा के लिए होता है कम से कम हमें तीन महीने का समय चाहिए होता है फॉम भरनें पर समय लगता है पर एड्मिट कार रिलीज होता है उसके बाद में पेपर होता है तो इन्हों ने ये कहा है कि इस साल नहीं होगा कहने का मतलब आप समझे ये तो होगी बुरी खबर कि अभी इस साल नहीं होगा अच्छी कपर सुनिए इन्होंने ये कहा है कि इस साल नहीं होगा यानि कब होगा ये ये जो आपका पेपर है ये जनौरी में हो सकता है क्योंकि जनौरी में तो दूसरा साल आ जाएगा ना इन्होंने कहा है तीन महिने का समय लगेगा कि seated का जो paper है वो 31 January को लगा तो वो भी तो दूसरा ही साल हुआ ना वो भी तो 2021 हो गया तो कहने के मलब यह है तो negative यह है कि 2020 मिने होगा और positive है कि 2021 के जनौरी में हो सकता है ठीक है तो form जो है यह number में ही आएगा यह बिल्कुल done है और paper जो होगा वो जनौरी में होगा तो मिलते हम लोग अपनी अगली वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करिए और जितने भी आपके बच्चे हैं आपके आज पास यूपी टर्ट सीटर्ट इतारी करने ले सबको सेयर करिए और सब्सक्राइब नहीं कियो तो जल्दी सब्सक्राइब करिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जए हैं